तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे कुछ बॉटनी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो शैवालों में काफ़ी पूछे जाते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किसी मंडली शैवाल का नाम बताइए। मंडली या जिसको हम कॉलोनियल शैवाल कहते हैं, तो इस मंडली शैवाल का नाम है वॉलवॉक्स, जिसके जिसमें लगभग 500 से 1000 तक कोशिकाएं पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, वॉलवॉक्स में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ है किस प्रकार का होता है। जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जनरली तीन प्रकार का होता है, आइसोगेमस, एनाइसोगेमस तथा उगेमस। लेकिन वॉलवॉक्स में उगेमस प्रकार का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। इसके बारे में हम अलग से डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। वॉलवॉक्स में डॉटर कॉलोनी कैसे बनते हैं, तो यहाँ पर हम बता दें वॉलवॉक्स में डॉटर कॉलोनी का निर्माण एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या अलैंगिक प्रजनन के फलस्वरूप होता है। अगला क्वेश्चन है, उडोगोनियम के फिलामेंट की क्या विशेषताएं होती है। तो आप यहाँ पर उडोगोनियम का डायग्राम देख सकते हैं। इसका फिलामेंट अशाखित तथा कोशिकाओं के ऊपर कैप्सेल्स पाए जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर ये कैप्सेल्स देख सकते हैं। नेक्स्ट है, उडोगोनियम की कोशिकाओं में किस प्रकार की संरचना वाला क्लोरोप्लास्ट होता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो क्लोरोप्लास्ट की संरचना होती है वो जालिकावत होती है। तो उडोगोनियम में क्लोरोप्लास्ट जालिकावत शिराविन्यास वाला होता है, जालिकावत वाला होता है। नेक्स्ट वन, उडोगोनियम के जूस्पोर की क्या विशेषताएं होती है। तो जनरली आपको बता दें ये आकार में बड़ा होता है, जो यूनिन्यूक्लिएट अर्थात एक न्यूक्लियस वाला तथा मल्टीफ्लैजिलेट यानी बहुत सारे फ्लैजिला वाला होता है। एक जूस्पोर एक जूस्पोरेंजियम में बनता है, यानी एक जूस्पोर का निर्माण केवल एक जूस्पोरेंजियम के अंदर बनेगा। अगला क्वेश्चन है, उडोगोनियम में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस प्रकार का होता है। तो यहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन उगेमस प्रकार का होता है। उगेमस टाइप में जो इनकी एग सेल्स रहती है वो काफ़ी बड़ी रहती है, नॉन मोटाइल। लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं जो यहाँ पर मेल सेल्स है या स्पर्म सेल्स है वो मोटाइल होती है, जिसमें मल्टीफ्लैजिलेट्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट वन, मैक्रेंडस स्पीसीज में एंथ्रीडिया कहाँ है। तो यहाँ पर हम बता दें जो उडोगोनियम की मैक्रेंडस स्पीसीज होती है इसमें एंथ्रीडिया फिलामेंट पर बनते हैं। उडोगोनियम की जनरली दो स्पीसीज पड़ते हैं, एक मैक्रेंडस स्पीसीज और दूसरी नैनेंड्रस स्पीसीज। तो अगला क्वेश्चन है, उडोगोनियम की नैनेंड्रस जातियों में एंथ्रीडिया कहाँ बनते हैं। तो यहाँ पर एंथ्रीडिया जो है नैनेंड्रिया या ड्वार्फ मेल पर बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, ड्वार्फ मेल किस पर बनता है। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ड्वार्फ मेल का निर्माण एंडोस्पोर के अंकुरण के द्वारा होता है। ये प्रायः उगोन उडोगोनियम की भित्ति पर बनता है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट वन आपसे डिस्कस करने वाले हैं, उडोगोनियम का जो एंथेरोजॉइड्स होता है किस प्रकार का होता है।
जो उडोगोनियम का एंथीरोजोइट है नाशपाती के आकार का होता है, लेकिन तथा मल्टीफ्लैजिलेट होता है। आप यहाँ पर ऐसे देख सकते हैं और बहुत सारे फ्लैजिला इसके अंदर लगे हुए देख सकते हैं। नेक्स्ट वन, कारा कहाँ पाया जाता है, इसकी संरचना किस प्रकार की होती है? तो आपको बता दें कारा एक शैवाल है जो उथले पानी के स्थिर जलाशयों में होता है। पादप शरीर या प्लांट बॉडी पर नोड तथा इंटरनोड होते हैं। इसमें सीमित तथा असीमित वृद्धि वाली शाखाएं भी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारा के मेल तथा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स कहाँ स्थित होते हैं? तो आपको बता दें जो कारा के मेल तथा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को हम जनरली ग्लोब्यूल तथा निक्यूल कहते हैं। ग्लोब्यूल नीचे तथा न्यूक्यूल ऊपर की ओर पत्तियों के नोड पर स्थित होता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, उडोगोनियम का पादप किस प्रकार का होता है? आपको ये पहले ही बता चुके हैं, उडोगोनियम का जो पादप होता है इसकी प्लांट बॉडी फिलामेंटस अशाखित होती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं अशाखित प्रकार के इनके फिलामेंट्स पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कारा में किस प्रकार के क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं? जैसा कि मैंने आपको बताया था उडोगोनियम में जालिकावत होते हैं, ऐसे ही कारा में तस्तरीनुमा क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, मल्टीफ्लैजिलेट जू स्पोर किस शैवाल में पाया जाता है? तो आपको पहले ही बता चुके हैं कि मल्टी जो मल्टीफ्लैजिलेट जू स्पोर है वो उडोगोनियम में पाए जाते हैं। ये नाशपाती के आकार का होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट वन हम बात करने वाले हैं वाउचेरिया का जो पादप शरीर या प्लांट बॉडी किस प्रकार की होती है। तो वाउचेरिया का जो प्लांट बॉडी या पादप शरीर होती है वो फ्ला फ्लामेंटस, इसका ब्रांच तथा सिनोसिटिक प्रकार का। सिनोसिटिक से मत का मतलब होता है कि यहाँ पर इनका जो थैलस है इनके बीच में कोई सेपरेशन वॉल नहीं पाई जाती, यानी मल्टी न्यूक्लिएट इनकी जो थैलस बॉडी रहती है, इसलिए हम इसको सिनोसिटिक कंडीशन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाउचेरिया में किस प्रकार के क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं? तो आपको जस्ट बता दें कि जो माइटोकॉन्ड्रिया ये वाउचेरिया है इसमें जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं तस्तरीनुमा क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिन जूस्पोर किस शैवाल में पाया जाता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी जा सकता है। वाउचेरिया में सिन जूस्पोर नामक सिन जूस्पोर्स पाए जाते हैं वाउचेरिया में। नेक्स्ट वन है, वाउचेरिया किस डिवीजन का सदस्य है? तो आपको बता दें ये जेंथोफाइटा जो जेंथोफाइटा डिवीजन का जेंथोफाइसी क्लास का सदस्य है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाउचेरिया में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो किस प्रकार का होता है? मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीन प्रकार का होता है, आइसोगेमस, एनाइसोगेमस तथा उगेमस। तो वाउचेरिया में भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन उगेमस प्रकार का होता है। अगला क्वेश्चन है, वाउचेरिया के नर तथा मादा जननांगों की आकृति किस प्रकार होती है? अगर उगेनियम प्रकार का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है तो हम यहाँ पर बता देते हैं वाउचेरिया एंथ्रीडिया हुक के आकार के तथा उगोनियम गोला आकार के होते हैं। नेक्स्ट वन, एक्टोकार्पस किस डिवीजन का सदस्य है? तो आपको बता देते हैं एक्टोकार्पस डिवीजन फियोफाइटा का सदस्य है। नेक्स्ट वन, एक्टोकार्पस कहाँ पाए जाते हैं? जनरली आपको बता दें एक्टोकार्पस समुद्र के ठंडे जल में पाया जाता है, जिसका रंग भूरा पीला होता है। ये एक समुद्री शैवाल है, जैसा कि आप यहाँ पर डायग्राम देख सकते हैं। नेक्स्ट वन, एक्टोकार्पस में कितने प्रकार के स्पोरेंजिया पाई जाती है, इनमें बनने वाले जू स्पोर की क्या विशेषताएं होती हैं? आपको बता देते हैं एक्टोकार्पस में प्लूरोलोकुलर तथा यूलो यूनिलोकुलर प्रकार के जो स्पोरेंजिया पाए जाते हैं। प्लूरोलोकुलर स्पोरेंजिया में डिप्लॉयड तथा यूनिलोकुलर स्पोरेंजिया में हैप्लॉयड जू स्पोर बनते हैं। हैप्लॉयड जहाँ पर जू स्पोर्स की संख्या एन तथा डिप्लॉयड जहाँ पर जू स्पोर की संख्या टू एन होती है। नेक्स्ट वन, एक्टोकार्पस तथा पॉलीसाइफोनिया कहाँ पाए जाते हैं? आपको बता देते हैं दोनों ही समुद्री शैवाल है, अर्थात दोनों प्रकार के शैवाल केवल समुद्र में पाए जाते हैं। नेक्स्ट वन, एक जीवाश्म शैवाल का नाम लिखिए जिसका प्रयोग ध्वनि प्रूफ बिल्डिंगों में किया जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, डायटम्स का प्रयोग ध्वनि प्रूफ के लिए किया जाता है। ऐसे चार शैवालों के नाम लिखिए जो भोजन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। तो आपको यहाँ पर बता दें पोरफायरा टेंड्रा, क्लोरेला, लेमिनेरिया तथा अल्वा, इनका प्रयोग भोजन के रूप में करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगर अगर किन शैवालों से प्राप्त किया जाता है? आपको बता दें अगर अगर एक केमिकल मटेरियल रहता है जिसका उपयोग हम कल्चर में करते हैं, सूक्ष्म जीवों के कल्चर में करते हैं। ग्रेसिलेरिया, जिलिडियम, कॉन्ड्रस, सेरेमियम, इनसे अगर अगर प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ग के शैवाल केल्प कहे जाते हैं? तो आपको बता दें फियोफाइसी के जो भूरे शैवाल होते हैं इनको हम केल्प कहते हैं। तो जहाँ पर भी क्वेश्चन पूछा जाए आप इसका राइट आंसर यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केल्प किस शैवाल से प्राप्त होता है? जैसा मैंने आपको बताया लेमिनेरिया जो कि एक भूरी शैवाल है, इन, इन इनसे केल्प प्राप्त किया जाता है। आप यहाँ पर इनकी लाइफ साइकिल देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, आयोडीन का व्यापारिक उत्पादन किस शैवाल से किया जाता है? भूरे शैवाल लेमिनेरिया से आयोडीन उत्पादन होता है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, पॉलीसाइफोनिया किस डिवीजन का सदस्य है और ये कहाँ पाया जाता है? तो आपको बता देते हैं पॉलीसाइफोनिया रोडोफाइटा का सदस्य है जो लाल शैवाल कहलाता है। ये एक समुद्री शैवाल है जो समुद्री जल में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पॉलीसाइफोनिया नामक शैवाल जो है पॉलीसाइफोनिया क्यों पड़ा? तो हम आपको बता देते हैं इसमें साइफन लाइक स्ट्रक्चर होती है, इसीलिए हम इसमें इसे पॉलीसाइफोनिया कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, पॉलीसाइफोनिया के जो सेक्सुअल तथा एसेक्सुअल पादपों की क्या विशेषताएं होती हैं? तो हम आपको बता दें जो लैंगिक प्लांट्स होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं तथा इनमें स्पर्मेंट स्पर्मेटेंजिया तथा प्रोकार्प बनते हैं, जबकि अलैंगिक प्ला, प्लांट्स जो होते हैं इनमें डिप्लो ये डिप्लॉयड होते हैं जिनमें टेट्रास्पोरेंजिया पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, ट्राइफेजिक जीवन चक्र किस शैवाल में पाया जाता है, यानी पीढ़ी एकांतरण मिलता है डिप्लॉयड के बाद हैप्लॉयड स्टेज। तो हम आपको बता देते हैं कि जो पॉलीसाइफोनिया में है, पॉलीसाइफोनिया है इसमें ट्राइफेजिक जीवन चक्र होता है, अर्थात इसमें स्पष्ट पीढ़ी एकांतरण देखने के लिए मिल जाता है।
नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, टेट्रास्पोरेंजियम पॉलीसाइफोनिया के किन किन पौधों पर पाए जाते हैं, इनके टेट्रास्पोर किस प्रकार के होते हैं? टेट्रास्पोरेंजियम जो है डिप्लॉयड प्लांट्स पर बनते हैं, जिनमें अर्धसूत्री विभाजन द्वारा चार हैप्लॉयड टेट्रास्पोर बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, पॉलीसाइफोनिया का जो फ्रूटिंग बॉडी है इसको हम क्या कहते हैं? तो पॉलीसाइफोनिया की फ्रूटिंग बॉडी को हम सिस्टोकार्प कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कार्पोस्पोरेंजिया तथा कार्पोस्पोर कहाँ बनते हैं? ये दोनों सिस्टोकार्प के अंदर बनते हैं जो डिप्लॉयड होते हैं। अगला क्वेश्चन है, कार्पोस्पोर के अंकुरण से किस प्रकार के पौधे बनते हैं? तो कार्पोस्पोर के अंकुरण से अलैंगिक डिप्लॉयड प्लांट्स बनते हैं। अगला और लास्ट क्वेश्चन, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं की क्या विशेषताएं होती हैं? तो इस प्रकार की कोशिकाओं में ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अर्थात इनमें केंद्रक कला का अभाव होता है। जबकि हम यहाँ पर देख सकते हैं ये एक यूकैरियोटिक प्रकार की कोशिका है जिसमें एक सत्य केंद्रक पाया जाता है, इसके साथ ही कई अंगक प्रेजेंट होते हैं। Thank you. तो बच्चों, हमारा लेक्चर आपको कैसा लगा? यदि आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.